नमस्कार, आज हम 31 अगस्त 2020 के current affairs डिस्कस करेंगे और स्वागत है आप सभी का the level 10 studies में। अगर आपने इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE कीजिए और press the bell icon. Video को लास्ट तक जरूर देखें क्योंकि लास्ट में एक क्विज़ होता है, जो भी हमने कल पढ़ाया होता है वह उसी का एक क्विक रिवीजन होता है और आप भी उसे अटैम्प्ट जरूर कीजिए। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने कृषि commodity trading platform agri OTA launch किया है? इसका सही आंसर है option A, United Arab Emirates के द्वारा कृषि कमोडिटी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म जो है जिसका नाम एग्री ओटीए है वह लॉन्च किया गया है। आइए लोकेशन में एक बार आप यूनाइटेड अरब एमिरेट्स को एक बार देख लीजिए, जहाँ से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होता है और यहाँ पर वाटर बॉडी पर्शियन गल्फ है। जो नेबरिंग कंट्रीज हैं वह ओमान और सऊदी अरेबिया हैं, ठीक है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होता है। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है एग्री ओटीए प्रोग्राम। यह एक नया technology driven agriculture commodity trading platform है जिससे जो इंडियन के फार्मर्स हैं, इंडियन फार्मर्स और गल्फ फूड इंडस्ट्रीज़ के बीच में जो है वह ब्रिज बनाया गया है, ताकि जो इंडियन फार्मर्स जो हैं वह जो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की जो इंडस्ट्री फूड इंडस्ट्रीज़ है उससे सीधे ही कांटेक्ट कर सकें इस प्लेटफॉर्म के द्वारा। और ग्लोबल फूड सिक्योरिटी इंडेक्स में भी मदद मिलेगी इसमें। और ग्लोबल फूड सिक्योरिटी इंडेक्स जो है उसमें इंडिया की जो रैंक है वो 72 है और सिंगापुर ने इसमें टॉप किया है। फूड सिक्योरिटी के लिए कुछ सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हैं, आइए उन गोल्स को देख लेते हैं। जैसे कि पहला गोल है नो पॉवर्टी, जो कि गोल 1 है। गोल 4 जो है वह क्वालिटी एजुकेशन से रिलेटेड है। गोल 5 जो है वह जेंडर इक्वालिटी। गोल 12 जो है responsible consumption and production. Goal 13 जो है वो क्लाइमेट एक्शन और ग्लोबल गोल जो 15 है वह लाइफ ऑन लैंड। ये सब याद रखना, कोई ना कोई गोल जो है वो एग्जाम में पूछ लिए जा रहे हैं, ठीक है। ये 17 गोल्स हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के। एक फूड सिक्योरिटी के लिए इंडिया ने जो काम किया है वह national food security mission start किया गया था, ताकि जितने भी वीट्स, राइस और जो मोटी दाल है, ठीक है, इनको सिक्योर किया जा सके और प्रोवाइड किया जा सके लोगों को। और नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट भी लाया गया था। और फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया है जो कि फूड को बफरिंग करके रखती है फूड की। एक रिपोर्ट है जिसका नाम है वर्ल्ड फूड पॉलिसी रिपोर्ट, ठीक है। ये रिपोर्ट जो है वह लॉन्च की और निकाली जाती है international food policy research institute के द्वारा। और कुछ रिवीजन करते हैं यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के बारे में कि जो बरखा न्यूक्लियर प्लांट जो है उसकी फर्स्ट यूनिट जो है वो ऑपरेशनल हो गई है और इसके बाद यूनाइटेड अरब एमिरेट्स अरब वर्ल्ड का पहला ऐसा कंट्री बन गया है जो प्रोड्यूस कर रहा है न्यूक्लियर एनर्जी। और अभी हाल ही में थर्टीन सेशन हुआ है इंडिया यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की जॉइंट कमीशन मीटिंग का, जिसमें ट्रेड, इकोनॉमिक और टेक्निकल कॉरपोरेशन पर बात की गई है। और यूएई की जो कैपिटल है वह अबू धाबी है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ease of doing business report समाचारों में है, यह किस संगठन द्वारा जारी की जाती है? ये जो रिपोर्ट है यह वर्ल्ड बैंक के द्वारा निकाली जाती है, ease of doing business report. और अभी यह न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि वर्ल्ड बैंक के द्वारा इस रिपोर्ट पर अभी रोक लगा दी गई है, क्योंकि इन्होंने बोला है कि कुछ गड़बड़ी पाई गई है डेटा में, कुछ कंट्रीज़ जो हैं वह डेटा में गड़बड़ कर रही हैं, जिसकी वजह से इस रिपोर्ट पर रोक लगा दी गई है। और जो वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट ये आप देख सकते हैं, number of irregularities have been reported regarding changes to the data in the doing business report 2018 और 2020 के, इसलिए रोक लगा दी गई है। अगर हम 2019 में देखें तो इंडिया की जो रैंक थी इसमें 77 थी और 2020 की जो रिपोर्ट में इंडिया की रैंक 63 मतलब तिरसठ। और कुछ और भी रिपोर्ट हैं जो कि वर्ल्ड बैंक के द्वारा निकाली जाती हैं, जैसे ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट और वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट। अगला क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने छावनी कोविड योद्धा संरक्षण यो, योजना शुरू की है? मतलब इनमें से किस मिनिस्ट्री के द्वारा जो है वह छावनी कोविड योद्धा संरक्षण योजना जो है वह स्टार्ट की गई है, मतलब लॉन्च की गई है। इसका सही आंसर है option B, ministry of defence के द्वारा लॉन्च की गई है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने लॉन्च की है ये योजना। इसमें क्या है, यह एक ग्रुप है लाइफ इंश्योरेंस स्कीम का जो कि इम्प्लीमेंट किया जा रहा है LIC life insurance corporation के द्वारा। इसमें जो 62 कंटोनमेंट बोर्ड्स जो हैं उनमें जितने भी मतलब एम्प्लॉयज़ हैं उनको लाइफ इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जाएगा 5 लाख रुपए तक का। इसमें सारे लोग कवर किए जाएंगे, जो चाहे वो परमानेंट जॉब करते हो चाहे वो कॉन्ट्रैक्ट पर हो, जैसे डॉक्टर, पैरामेडिसन, सैनिटेशन स्टाफ, सबको इंक्लूड किया जाएगा इस योजना में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ओनम त्यौहार समाचारों में है, यह किस राज्य में मनाया जाता है? ये जो ओनम फेस्टिवल है यह केरला में मनाया जाता है। आप देख सकते हैं ओनम फेस्टिवल पे ये सब सेलिब्रेशन किया जाता है। एक्चुअली 10 दिन का फेस्टिवल होता है, रंगोली बनाई जाती है, डांस किया जाता है, ठीक है, और ये खाना प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। वाइस प्रेसिडेंट जो है श्री एम वेंकैया नायडू के द्वारा ओनम फेस्टिवल पर लोगों को बधाइयाँ दी गई हैं। यह 10 दिन का फेस्टिवल है जो कि बाईस, इस बार यह 22 अगस्त से 31 अगस्त तक मनाया जा रहा है। यह एक हिंदू फेस्टिवल है, ठीक है, और यह बहुत ही ज़्यादा खुशी से केरला के लोग जो है इसे सेलिब्रेट किए करते हैं। और ऐसा माना जाता है कि किंग महाबली जो है, ठीक है, वह अपनी प्रजा से मिलने के लिए आते हैं और आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, ठीक है, और लोग उनका स्वागत करते हैं। और इसमें एक दिन होता है जिसका जो दिन होता है थिरुवोणम, इस दिन जो लॉर्ड महाविष्णु जो हैं वह अपना पांचवा अवतार लेते हैं, वामन रूप जो है वह धारण करते हैं और वह किंग महाबली को सेंड कर देते हैं, मतलब भेज देते हैं नीदर वर्ल्ड में, पाताल लोक में।
ठीक है, इस पर लोग बहुत ज़्यादा खुश हो, मतलब कि ये बहुत खुशी से लोग इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करते हैं। कई सारे फंक्शन परफॉर्म किए जाते हैं, जैसे कि वल्लम काली बोट रेस होती है, पुल्ली काली जो अभी मैंने आपको पढ़ाया था एक दो दिन पहले, टाइगर डांसेस होता है इसमें, पुक्का कलम, इसमें रंगोली अभी फोटो में दिखाई थी, फ्लावर रंगोली बनाई जाती है। लोग अपने घर को बहुत अच्छे से डेकोरेट करते हैं, फ्लावर्स वगैरह से वेलकम करते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस संस्थान ने संस्कृत में छात्रों को शास्त्रीय वैज्ञानिक पाठ पढ़ाने के लिए एक कोर्स शुरू किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, आईआईटी रोपड़ के द्वारा जो है वह इंट्रोड्यूस किया गया एक कोर्स जिसमें पढ़ाया जाएगा क्लासिकल साइंटिफिक टेक्स्ट स्टूडेंट को संस्कृत लैंग्वेज में। आईआईटी इंदौर, एक सेकेंड, ये मैंने शायद आपको रोपड़ बोल दिया, इसका सही आंसर है आईआईटी इंदौर। ठीक है, आईआईटी इंदौर के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया है इस तरह का एक कोर्स जिसमें क्लासिकल साइंटिफिक टेक्स्ट जो है वह स्टूडेंट्स को संस्कृत लैंग्वेज में पढ़ाया जाएगा। इसमें जो स्टार्टिंग की गई है वह भास्कराचार्य की जो मैथमेटिकल बुक थी लीलावती से स्टार्ट किया गया है। ठीक है, जो कि थाउजेंड मतलब एक हज़ार साल पुरानी बुक है ये एक्चुअली। तो इसमें क्या हुआ है कि कई सारे लोगों ने रजिस्ट्रेशन भी किया है, मतलब साइन अप किया है इस कोर्स के लिए। 750 पीपल जो है वो साइन अप कर चुके हैं इस कोर्स के लिए। और ये जो कोर्स है वह 22 अगस्त से स्टार्ट हुआ है और यह सेकेंड अक्टूबर गांधी जयंती तक ये चलेगा। ये जो इंस्टीट्यूट है ये मतलब ये जो कोर्स चलाएगा ये फोर्टनाइटली चलाएगा, मतलब 15 दिन 2 वीक का प्रोग्राम होगा। ठीक है, जिसमें पढ़ाया जाएगा मेटालर्जी, मेटालर्जी मतलब धातु विज्ञान, ठीक है, एस्ट्रोनॉमी, मेडिसिन, प्लांट साइंस, इन सबको संस्कृत में पढ़ाया जाएगा। इसका मेन मकसद यही है कि संस्कृत लैंग्वेज को प्रिजर्व करना और कंजर्व करना। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे तेनजिंग नोर्गे एडवेंचर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, सत्येंद्र सिंह जो हैं उन्हें तेनजिंग नोर्गे नोर्गे एडवेंचर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये आप देख सकते हैं, यह पैरा स्विमर सत्येंद्र सिंह लोहिया, ठीक है, यह मध्य प्रदेश से है और यह पहले दिव्यांग इंडियन स्पोर्ट्स पर्सन हैं कंट्री के जिन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और यह फर्स्ट एशियन दिव्यांग स्विमर हैं जिन्होंने क्रॉस किया है कैटालिना चैनल यूएस में 42 किलोमीटर का जस्ट 11 आवर्स 34 मिनट्स में। आज का अगला क्वेश्चन है, किस संगठन ने रिमोट लर्निंग रीचेबिलिटी रिपोर्ट जारी की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, यूनिसेफ के द्वारा इशू की गई है रिमोट लर्निंग रीचेबिलिटी रिपोर्ट। जैसे कि आप नाम से ही समझ सकते हैं, रिमोट लर्निंग एक्चुअली कोविड नाइन्टीन के बाद, कोविड नाइन्टीन के टाइम पे ही जो स्कूल्स हैं वो बहुत बंद हैं सारे, तो रिमोट लर्निंग पे बहुत ज़्यादा फोकस दिया जा रहा है। तो यूनिसेफ के द्वारा एक चिंता व्यक्त की गई है कि हम रिमोट लर्निंग पर तो बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, लेकिन जो गरीब लोग हैं वहाँ तक तो मतलब इंटरनेट की ही सुविधा नहीं है या स्मार्टफोन की ही सुविधा नहीं है, तो वहाँ तक तो रिमोट लर्निंग पहुँच ही नहीं रही है। और जो गैप है अर्बन और लोकल्स के बीच में वो और बहुत ही ज़्यादा बढ़ता जा रहा है।
इंडिया के अंदर जो 24 परसेंट हाउस होल्ड ऐसे हैं जिनके पास इंटरनेट की सुविधा है, ठीक है, बाकी के पास तो नहीं है। और मेनली जो गर्ल्स हैं जो मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी से हैं उनके पास तो स्मार्टफोन भी नहीं है। अगर स्मार्टफोन भी है तो इंटरनेट जो कनेक्टिविटी है वो बहुत ही ज़्यादा पुअर है। और ये भी प्रॉब्लम है कि जो पढ़ाया जा रहा है वो उनके वर्नाकुलर लैंग्वेज में नहीं पढ़ाया जा रहा। तो जो चिंता है वह लेकर जो है यह रिपोर्ट निकाली गई है यूनिसेफ के द्वारा, remote learning reachability report. UNICEF का जो हेडक्वार्टर है वह न्यूयॉर्क में है। अगला क्वेश्चन, बैंक बोर्ड ब्यूरो ने एसबीआई के चेयरमैन के पद के लिए निम्नलिखित में से किसका नाम दिया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, दिनेश कुमार खारा जो है वह नए चेयरमैन होंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के। ठीक है, बैंक बोर्ड ब्यूरो के द्वारा रिकमेंड किया गया है नाम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के चेयरमैन के रूप में, जिनका नाम है दिनेश कुमार खारा। यह नए चेयरमैन होंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के। अब हम थोड़ा सा बैंक बोर्ड ब्यूरो के बारे में जान लेते हैं। जो बैंक बोर्ड ब्यूरो है यह 2016 में बना था, ठीक है। और ये क्या करता है, जितने भी हमारी पब्लिक सेक्टर्स बैंक हैं, ठीक है, उसके अंदर जितने भी होल टाइम डायरेक्टर्स या फिर हमारे आप बोल सकते हैं नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन जो होते हैं, उनकी क्या करता है वह अपॉइंटमेंट से रिलेटेड जो है वो रिकमेंडेशन जो है वह बैंक बोर्ड ब्यूरो के द्वारा दी जाती है। प्रेजेंट जो एसबीआई के चेयरमैन है वह रजनीश कुमार है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में नूर इनायत खान खबरों में है, वह कौन थी? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, वह स्पाई मतलब वह जासूस थी। आइए इनके बारे में देखते हैं। ठीक है, लंदन में एक्चुअली भारतीय मूल की ब्रिटिश जासूस नूर इनायत खान को सम्मान दिया जा रहा है क्योंकि इनके नाम पर जो है ब्लू प्लेक लगाई गई है। इन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पर ब्रिटिश की मदद की थी और जर्मनी के कब्जे में जो फ्रांस था ना, वहाँ जाकर के नाजियों की इन्होंने जासूसी की थी। लंदन में जो यहाँ पे आप लोकेशन देख सकते हैं एक्चुअली जहाँ पे ये लगाई जा रही है, लंदन के जो ब्लूम्सबरी, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं टेविटन स्ट्रीट में इनके नाम की जो प्लैक है वह ब्लू प्लैक लगाई गई है। और यह जो एक्चुअली ये जो अवार्ड है या ये सम्मान जो है वह इसलिए दिया जाता है जो भी लंदन के इतिहास में योगदान देने वाली पर्सनालिटी या फिर आ, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो होती है, ठीक है, उसको याद करके यह ब्लू प्लैक जो है सम्मान दिया जाता है और यह 1863 से दिया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, किस दिन को परमाणु परीक्षण के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, 29 अगस्त को international day against nuclear test के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है। International day against nuclear test जो है वह 29 अगस्त को मनाया जाता है। 2 दिसंबर 2009 में, ठीक है, जब सिक्सटी फोर्थ सेशन था यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का, उन्होंने डिक्लेयर किया था कि हम 29 अगस्त से international day against nuclear test मनाएंगे और 2010 में यह पहली बार मनाया गया था।
इसमें मेन मकसद जो है इसे मनाने का वह यह है बनाने का कि लोगों को मतलब एजुकेट करना और अवेयर करना न्यूक्लियर वेपन टेस्ट एक्सप्लोजन के बारे में, क्या उसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं उसके बारे में लोगों को बताना। जो रिजोल्यूशन था वह इनिशिएटेड किया गया था कजाकिस्तान के द्वारा। और कल जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछे थे आज मैं आपको उनके आंसर्स देती हूँ। पहला क्वेश्चन है, किस मंत्रालय ने चुनौती चैलेंज प्रतियोगिता शुरू की है? इसका सही आंसर है option D, ministry of electronic and information technology ने चुनौती चैलेंज कैंपेन जो है या कंपटीशन जो है वह शुरू किया है। और जो पहला क्वेश्चन है ये गलत है क्योंकि केरला के अंदर जो है वह first international women trade centre बनाया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है ये भी गलत है क्योंकि जो national G I S enabled land bank system है वह ministry of commerce and industry के द्वारा लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन भी गलत है क्योंकि एम एल रिजनेवल्ड को ने जीता है 2020 इंटरनेशनल बुकर प्राइज़। अगला क्वेश्चन ठीक है कि दिल्ली के द्वारा लॉन्च किया गया healthy body healthy mind campaign. और आप सभी के लिए भी रिवीजन क्वेश्चंस हैं। निम्नलिखित में से किसने एशिया के लिए राष्ट्रीय रूप से निर्धारित योगदान परिवहन पहल, आप एक बार इंग्लिश में देख लीजिए, नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन TIA की फुल फॉर्म है, ट्रांसपोर्ट इनिशिएटिव फॉर एशिया शुरू की है। ठीक है, इनमें से आपको बताना है कि जो इंडिया के कंटेस्ट में एनडीसी TIA किस ऑर्गेनाइजेशन या किस मिनिस्ट्री के द्वारा स्टार्ट की गई है। और आप सभी के लिए 30 अगस्त के रिवीजन क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है कि क्या मालदीव के द्वारा लॉन्च किया गया इंडिया बैक्ड इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट। अगला क्वेश्चन है कि कर्नाटका के साइंटिस्ट जो है उन्होंने डिज़ाइन किया एक रोबोट जिसका नाम है बारबोट। अगला क्वेश्चन है कि नेशनल स्पोर्ट्स डे जो कि सेलिब्रेट किया जाता है इंडिया में, क्या यह 28 अगस्त को सेलिब्रेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्या त्रिपुरा ने अनाउंस किया है कि वो डेवलप करेगी 3 बम्बू क्लस्टर। और आप सभी लोग इसके आंसर जो है वह ट्रू और फॉल्स की फॉर्म में जो है वो देंगे कमेंट बॉक्स में। इसी के साथ आज का डिस्कशन यहीं समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.